हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे। आज हमारे पास है Motorola E7 Power। आज इस वीडियो में इस फोन में टॉप 50 प्लस Hidden Features या टिप्स एंड ट्रिक आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अगर आपके पास ये फोन है या आप ये फोन बाई करने के लिए जा रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को last तक जरूर देखना। मोटोरोला के फोन में दोस्तों एक बहुत अच्छा फीचर्स है। फोन को दोस्तों अगर आप दो बार सेक करोगे तो दोस्तों बैक साइड की तरफ जो फ्लैश लाइट है वो दोस्तों ऑन हो जाएगा। नोटिफिकेशन बार में जाओगे दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे शॉर्टकट देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों ऐसा बहुत सारे शॉर्टकट है जो कि दोस्तों हाइट सिचुएशन में रहता है। तो उसको दोस्तों ऊपर लाने के लिए दोस्तों यहाँ पे पेंसिल का सिंबल दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर टैप कर दीजिए दोस्तों और बहुत सारे शॉर्टकट दोस्तों नीचे की तरफ आ जाएगा। उनमें से दोस्तों एक अच्छा फीचर्स है फोकस मोड। इसको टैप करके दोस्तों ऊपर की तरफ लेकर आ जाइए और यहाँ पे एरो में क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे दोस्तों फोकस मोड आ जाएगा। फोकस मोड के ऊपर अगर आप टैप करके रखोगे दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऐप आ जाएगा। किसी भी ऐप के ऊपर आप फोकस मोड को इनेबल कर पाओगे। मैं क्रोम के ऊपर दोस्तों अप्लाई करता हूं और यहाँ पे टर्न ऑन कर देता हूं। दोस्तों जब आप किसी भी ऐप के ऊपर फोकस मोड इनेबल करोगे उस ऐप दोस्तों उस टाइम आप यूज नहीं कर पाओगे और उस ऐप का कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह भी नहीं आएगा। अगर आप ऑफिस के काम में बिजी हो तो दोस्तों किसी भी ऐप के ऊपर दोस्तों आप यहाँ पे फोकस मोड को इनेबल कर पाओगे। इस फोन में बहुत सारे नोटिफिकेशन आता है दोस्तों और आपको इरिटेटेड करता है। आप चाहते हो कि उस नोटिफिकेशन को कुछ टाइम के लिए साइलेंट करना। दोस्तों यहाँ पे मेरे उतना ज़्यादा नोटिफिकेशन नहीं है, फिर भी दोस्तों मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। किसी भी नोटिफिकेशन के ऊपर अगर आप टैप करके रखोगे दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन आएगा, एक साइलेंट और एक जनरल। तो आप यहाँ से दोस्तों उस नोटिफिकेशन को साइलेंट कर पाओगे बहुत आसानी से। होम स्क्रीन में अगर आप राइट साइड से स्वाइप करोगे दोस्तों यहाँ पे गूगल फीड खुल के आता है और बहुत सारे दोस्तों बेकार का चीज दिखाता है। तो उसको ऑफ करने के लिए दोस्तों यहाँ पे होम स्क्रीन में चलिए, होम स्क्रीन सेटिंग में, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्वाइप एक्सेस के जगह यहाँ पे नथिंग क्लिक कर दीजिए। अभी दोस्तों मैं आप लोगों को दिखाता हूँ जो गूगल फीड है वो बंद हो गया है। दोस्तों जब आप प्ले स्टोर से किसी भी ऐप को इंस्टॉल करते हो वो दोस्तों यहाँ पे होम स्क्रीन में आ जाता है। उसको ऑफ करने के लिए दोस्तों होम स्क्रीन में टैप करके रखिए और होम सेटिंग में चलिए। दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाई देगा add icon to home screen, इसको ऑफ कर दीजिए। दोस्तों अभी किसी भी ऐप अगर आप डाउनलोड करोगे प्ले स्टोर से तो होम स्क्रीन में नहीं आएगा। नोटिफिकेशन डॉट्स में जाओगे दोस्तों बहुत सारे नोटिफिकेशन लॉक स्क्रीन में दिखाई देता है। तो यहाँ पे दोस्तों नोटिफिकेशन ऑन लॉक स्क्रीन में जाके don't show कर सकते हो या आपके हिसाब से दोस्तों किसी भी ऑप्शन को आप चूज कर पाओगे। रिसेंट मेनू में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे शॉर्टकट खुल के आएगा, शॉर्टकट नहीं ऐप वगैरह खुल के आएगा जो आप रिसेंट यूज किए थे। दोस्तों ऊपर की तरफ दोस्तों ऐप का आइकन दिखाई देगा, इसके ऊपर टैप करोगे दोस्तों बहुत सारे शॉर्टकट खुल के आएगा। यहां से दोस्तों किसी भी ऐप के ऊपर आप स्प्लिट स्क्रीन को भी इनेबल कर पाओगे। जैसे कि दोस्तों मैं स्प्लिट स्क्रीन करता हूं और यहां पे दोस्तों यूट्यूब को ऑन कर लेता हूं। दोस्तों एक साथ आप एक ही स्क्रीन में दो ऐप को बहुत आसानी से यूज कर पाओगे आपके हिसाब से। इस फोन में दोस्तों किसी भी ऐप के ऊपर अगर आप टैप करके रखोगे, दोस्तों मैं यहाँ पे यूट्यूब के ऊपर टैप करके रखा हूं दोस्तों आप YouTube के अंदर ना जाके डायरेक्टली ये सारे शॉर्टकट में बहुत आसानी से जा पाओगे। अभी चलिए दोस्तों सेटिंग में, सेटिंग में भर भर के फीचर्स मिलता है। सबसे पहले दोस्तों नेटवर्क एंड इंटरनेट में चलिए, वाईफाई में चलिए, वाईफाई परफॉर्मेंस में चलिए। यहाँ पे दिखाई देगा टर्न ऑन वाईफाई ऑटोमेटिकली, मतलब दोस्तों अगर आपके घर के आसपास हाई स्पीड वाईफाई रहेगा और पहले आप उस वाईफाई से कनेक्ट किए थे तो दूसरी बार दोस्तों जब वो वाईफाई अवेलेबल होगा आपके फोन के साथ दोस्तों ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा वाईफाई डिसेबल रहने के बाद भी। और यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों ओपन नेटवर्क नोटिफिकेशन, मतलब दोस्तों अगर आपके फ़ोन के आसपास कोई भी पब्लिक नेटवर्क रहेगा हाई स्पीड वाला तो आपके फ़ोन में दोस्तों नोटिफिकेशन आ जाएगा कि वाईफाई है हाई स्पीड वाला, आप चला सकते हो। जब आप न्यू फ़ोन खरीदते हो यहाँ पे बैटरी का परसेंटेज दिखाई नहीं देता है, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे बैटरी में आना पड़ेगा और यहाँ पे बैटरी परसेंटेज को इनेबल करना पड़ेगा। अभी दोस्तों यहाँ पे दिखाई देगा कि कितना परसेंट बैटरी है आपके फोन में। डिस्प्ले में चलिए दोस्तों, यहाँ पे दिखाई देगा नाइट लाइट, नाइट मोड जैसा ही है दोस्तों। इसको इनेबल करने के बाद दोस्तों डिस्प्ले का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। इसको मैं ज़्यादातर रातों में यूज़ करता हूं ताकि दोस्तों आंखों में तकलीफ ना हो। और आपके हिसाब से दोस्तों ये जो फीचर्स है इसको आप शेड्यूल भी लगा पाओगे। मैंने जैसे कि बोला दोस्तों इसको मैं रातों में यूज़ करता हूं। यहाँ पे दोस्तों डार्क मोड दिया गया है, इसको इनेबल करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन का जो थीम है वो बिल्कुल डार्क हो जाएगा। चाहे आप कॉल में चलिए, मैसेजेस में, यूट्यूब, प्ले स्टोर, कहीं भी चलिए दोस्तों, हर जगह दोस्तों यहाँ पे डार्क हो जाएगा। दोस्तों थोड़ा नीचे की तरफ जाओगे, यहाँ पे दोस्तों दिखाई देगा थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट, इसको इनेबल करना दोस्तों और आप थ्री फिंगर से बहुत आसानी से दोस्तों यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले पाओगे। यहाँ पे दोस्तों ट्यूटोरियल दिखा रहा है, टैप करके रखना पड़ेगा। दोस्तों मैंने स्वाइप किया था, स्वाइप नहीं टैप करके रखोगे तो दोस्तों यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले पाओगे बहुत आसानी से। लॉक स्क्रीन डिस्प्ले में चलिए दोस्तों, यहाँ पे दिखाई देगा लॉक स्क्रीन मैसेज। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ दोस्तों, लॉक स्क्रीन में कोई भी दोस्तों मैसेज वगैरह लिखा नहीं है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहाँ पे कुछ भी टाइप टाइप करके दोस्तों मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। मैंने सेव कर दिया हूँ। अभी देखिए दोस्तों यहाँ पे एक मैसेज खुल के आ गया है। तो आ, मैसेज लिख कर रखना दोस्तों, अगर आपके फ़ोन गुम हो जाए और किसी भी बंदे के हाथ में आ जाए तो दोस्तों आ, चाहे वो मैसेज वगैरह देखकर आपको रिटर्न भी कर सकता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स है। प्राइवेसी में चलिए दोस्तों, यहाँ पे एडवांस में आइए, एड्स दिखाई देगा। दोस्तों अगर आपके फ़ोन में ऐड वगैरह आता है तो यहाँ पे आके इस ऑप्शन को डिसेबल करना पड़ता है। अगर आपके फ़ोन में ऐड आता है तो ये ऑप्शन इनेबल है, तो यहाँ पे आके इस ऑप्शन को डिसेबल कर देना। सिक्योरिटी में चलिए, यहाँ पे फाइंड my device दिखाई देगा दोस्तों। यहाँ पे जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट में जाने के बाद आपके फोन में जो ईमेल आईडी है उस ईमेल आईडी के जरिए इस फोन में दोस्तों साइन इन करके रख देना। अगर आपके फोन गुम हो जाता है तो इस वेबसाइट में जाने के बाद दोस्तों उस ईमेल आईडी के जरिए आपके फोन को बहुत आसानी से ढूंढ पाओगे। डिजिटल वेलबींग में चलिए दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखाई देगा शो डाटा, तो यहाँ पे शो डाटा कीजिए दोस्तों। ये करने के बाद दोस्तों डैशबोर्ड में चलिए और यहाँ पे दिखाई देगा बहुत सारे ऐप। दोस्तों किसी भी ऐप के ऊपर दोस्तों आप टाइमर लगा सकते हो, जैसे कि दोस्तों यूट्यूब। मैं चाहता हूँ दोस्तों दिन में एक घंटा या डेढ़ घंटा यूट्यूब यूज़ करना, तो यहाँ पे सिलेक्ट करके रख दूंगा। दोस्तों आप दिन में डेढ़ घंटा ही यूट्यूब को इनेबल कर पाओगे, मतलब दोस्तों यूज़ कर पाओगे, उसके बाद ज़्यादा टाइम यूज़ नहीं कर पाओगे। ऑटोमेटिकली दोस्तों ये जो यूट्यूब है ये डिसेबल हो जाएगा। तो आपके हिसाब से दोस्तों यहाँ पे टाइमर लगा सकते हो। सिस्टम में चलिए दोस्तों, यहाँ पे जेस्चर्स दिखाई देगा। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों दिखाई देगा स्वाइप फिंगर फॉर नोटिफिकेशन, मतलब दोस्तों इसको इनेबल करने के बाद फिंगर के मदद से दोस्तों, फिंगरप्रिंट के मदद से ये जो नोटिफिकेशन है ये आप नीचे की तरफ लेकर आ सकते हो या ऊपर की तरफ लेकर जा सकते हो। तो बहुत अच्छा फीचर्स है, आपके हिसाब से आप इसको इनेबल करके रखना। यहाँ पे जंप टू कैमरा, मतलब दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहा है press the power button twice, मतलब दोस्तों ये जो पावर बटन है इसको आप तीन बार टैप करोगे बहुत जल्दी जल्दी तो दोस्तों लॉक स्क्रीन में भी कैमरा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों सिस्टम नेविगेशन, दोस्तों बाय डिफॉल्ट यहाँ पे दोस्तों बटन दिखाई देता है, लेकिन दोस्तों इसको आप जेस्चर्स में भी कन्वर्ट कर पाओगे। अगर आप नीचे से स्वाइप करते हो तो दोस्तों होम स्क्रीन में आ जाओगे, स्वाइप करके होल्ड करके रखोगे रिसेंट मेनू में आ जाओगे। अगर आप दोस्तों इस साइड से स्वाइप करोगे तो बैक होगा, इस साइड से स्वाइप करोगे तो भी दोस्तों बैक होगा। दोस्तों मैं जो पहले आपको बताया था ना दोस्तों फ्लैश लाइट कैसे ऑन होता है, यहाँ पे दोस्तों फास्ट फ्लैश लाइट है। अगर आपको ये फीचर्स नहीं चाहिए तो दोस्तों यहाँ पे आके उस फीचर्स को आप यहाँ पे डिसेबल भी कर पाओगे। और दोस्तों ये था Motorola E7 Power का टिप्स एंड ट्रिक, बहुत कम टिप्स एंड ट्रिक था दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजने टाइम ऑल में जरूर क्लिक करना। हम लोग क्वालिटी वीडियो रखते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक मचाते रहो।